Hello everyone, my name is Mehit and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube Channel आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने वारी है Finally आप सभी के लिए railway की तरह से बहुत बड़ी गुण्यूस आ चुकी है बहुत सारी कैंडिड को कब से इंतिजार था विकैंसिस आपकी कब आएंगी Anti-PCOTTE की आप सभी करिए बहुत बड़ी गुण्यूस नहीं आप लेकर आ चुकी है विकैंसिस भी हम आरे पस आचुकी है कौन-कौन सी विकैंसिस के लिए आपको यह पे Apply करना है क्या क्या eligibility है कबसे कब तक आपको विकैंसिस के लिए Apply कर लेना है सबसे ची बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर male and female दोनों के लिए अलगल भी कैंसिस है दोनों यहाँ पर eligible apply कर सकते हैं तो दोनों notification का one by one cover करने वाले हैं क्या notification है, क्या eligibility मागी गी है कैसे आपके यहाँ पर selection and joining होने वाली है तो वीडियो का हर एक पार्ट आपके लिए important होने वाल है वीडियो को starting से intact जरूर देखना आप सभी के लिए मैं हमेशा आपको बोलती हूँ जो भी कोई update आता है, सबसे बले आपको provide करवाती हूँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर रखा कीजिए, इसलिए आपको हमेशा बोलती हूँ चैनल पर पहने बार आए है, जल्दी से सब्सक्राइब करके बैल इकन को प्रेस करके all पर क्लिक करना तांकि अगली वीडियो का notification आप तक सबसे पहले पहुंच जाए बात करें हमें यह आपे railway की दो नए vacances के बारे में, दो नए notification के बारे में जिसमें एक NTPC का है और एक TCTE का है दोनों के लिए All India से आप apply कर सकते हैं, male and female दोनों ही कैसे apply करना है, क्या के requirements है, कैसे आपनी यह आपे selection and joining होने वाली है सारे चीज़ों को डिटेल में cover करेंगे, वीडियो को starting से अंटक जरूर देखना विकोज वीडियो का हर पार्ट आपके लिए important होने वाला है चैनल भी पहनी बार आए है, subscribe करके, bell icon को press करना वीडियो को प्यारा सा like जरूर कर देना, आपका लिक लाइक motivate करते है, आपके लिए अपडेट लेकर आने का एक और आपके लिए गुडियो से आप बताना चाहती हूँ, नई vacances आ गी है एक notification आ चुक है, ICAC bank की तरव से, जिसमें कोई exam नहीं है, कोई fee नहीं है और एक आचुक है, post office की तरव से, ये दोनों वीडियो से आ रही है, हमारे second YouTube channel मीत शर्मा पे, मीत शर्मा YouTube में लिखना, आपको पहली नबर पे चैनल मिल जाएगा ज्यादा डाइमी नहीं हैंगे सीधा बात करेंगे latest vacances के बारे में इसके इलावा जो अदलग अलग डिपार्टमन के vacances आगी है, उसके लिए आप हमारी official website www.clory.com पर visit करके information लेकर apply कर सकते हैं, link website का description में दिया गया है आप देख पा रहे हैं, Google पे सीधा आप टाइप करना है, पहली नबर पे site मिल जाती है यहाँ पे आप अपनी category wise vacances भी देख सकते हैं, अपनी qualification wise vacances को देख के यही से आप apply कर सकते हैं, हर वीडियो के साथ प्रॉपर आपको हर notification के साथ प्रॉपर वीडियो मैंने प्रवाइट के हैं, जहाँ आप स्टैब बेस्टैब बताया है कैसे apply करना है तो यहाँ पे देख के आप apply कर लेना in vacances के लिए, फिल्हाल अब ज्यादा time में लेंगे सिद्धा बात करेंगे railway की नई vacances के बार में, पहले हम पहले notification के बार में बात करेंगे जो की TCTE का आया है, उसके बाद NTPC के बार में बात करेंगे, उसमें कॉनकुर्ण सी vacances है कब online आपको यहाँ पे apply करना है, male and female दोनों के लिए vacances है, दोनों यहाँ eligible है और इन vacances के लिए apply कर सकते हैं, job location भी आपके यहाँ पे nearby ही मिलने वाली है, आपका wait यहाँ पे over हो चुक है, TCTE की vacances के लिए भी, ठीक है, तो male and female दोनों के लिए बहुत अच्छा जान से apply आपको यहाँ पे जरूर से करना है, next अगर यहाँ भी हम बात करें, eligibility के बारे में, यहाँ पे 10th, 12th diploma candidate eligible apply कर सकते हैं, application fee यहाँ पे रखे गी है, general OBC के लिए, 500 application के फी है, उसके बाद यहाँ पे एगर reserve category के लिए बात करें, मतलब यहाँ पे एगर SC, SC के लिए बात करें, या others के ल यहाँ हो जाएगा, then आपको यह आपके fee जो है, वह आपिस हो जाती है, railway के official site पे link आता है, वहाँ पे अपनी details फिल करती है, बेंक के चार्ज ले डिडेक्शन के बाद आपको यह fee वापिस हो जाती है, अब यहाँ पे exam pattern के लिए, यहाँ पे अगर हम बात करें, क्या आपक है, उसके बाद reasoning ability के 40 questions, 40 marks के है, तो यहाँ पे 200 questions है, 200 marks के, ठीक है, next यहाँ पे आपके पास 2 घंटे का यहाँ पे timing रहेगी, और 1 3rd की यहाँ पे negative marking है, उसी के according आपको यहाँ पे attempt कर लेना होगा, ठीक है, next अगर यहाँ पे हम बात करें, eligibility के बारे में, तो इसके लिए 10th pass, 12th pass, graduate apply कर सकते है, all India candidate यहाँ पर apply कर सकते है, यहाँ पे selection procedure की बात करें, आपका CBT exam होगा, physical efficiency test होगा, medical होगा, document verification, उसके basis पे selection and joining है, apply mode सिरफ और सिरफ online है, age minimum 18 ने apply, easy, maximum 30, plus आपको relaxation यहाँ पे मिल रहा है, जिसमें OBC को 3 साल का, SCC को 5 साल का, others को AIS पर नौम्स मिल रहा ह यहाँ पर बात करें, सबसे पहले जहाँ पर है TC, मतलब ticket collector की है, उसके बाद TTE, मतलब आपकी traveling ticket examiner की vacances है, तो आप में से हर कोई, यहाँ eligible apply कर सकता है, चिके तो यहाँ पर आपको apply online ही कर रहा है, बात करके next notification की बारे में, next week notification है देखिए आपका, वो है आपका railway NTPC का, ब job location across India है, permanent office job है, male female दोनो apply कर सकते है, apply mode इसके लिए online है, salary के बारे में, 21,700 से 69,100 salary है, all male and female यहाँ apply कर सकते है, next यहाँ अगर हम बात करें, इसमें vacances कौन कौन सी है, तो काफी type की vacances, सबसे पहले यहाँ पे SM की है, मतलब station master की vacances है, commercial clerk की vacances है, next बात करें, goods guard, traffic assistant, train clerk, junior timekeeper की है, junior clerk कम typist, senior clerk कम typist, senior timekeeper की है, junior accountant assistant कम clerk की है, commercial apprentice की vacances है, यहाँ पे आप पॉल इंडिया से apply कर सकते हैं, male female दोनों ही, next अगर selection procedure के बारे में यहाँ बात करें, तो यहाँ पी देखी, आपका पहले यहाँ पी CBT exam हो रहा है, ठीक है, जहाँ आपका stage 1 का exam है, then stage 2 क exam pattern ध्यान से समझना, उसी के basis पे आपकी selection and joining है, इतना time तक वेट किया है, तो सारी ध्यान से आपको समझ के ही apply यहाँ पे करना होगा, next यहाँ stage 1 and stage 2 का रहेगा, उसके बार medical exam होगा, document verification and joining procedure रहेगा, उसके basis पे सीधा यहाँ पे selection ही है, next यहाँ पे बात करें, मैंने आपको पताया stage 1, stage 2 का exam रहेगा, जो आपका CBT 1 exam pattern है आपे, उसमें देखी math के 30 questions 30 marks के है, next general intelligence and reasoning के 30 questions 30 marks के है, general awareness से रेटिर आपके 40 questions 40 marks के है, उसके बाद यहाँ पे total हो जाते है, यह 100 questions 100 marks के, इसके आपके पास जो timing इसके लिए रहेगा, एक घंटा 30 minute का time आपके पा आपको ध्यान से यहाँ आपका रहेगा, अब यहाँ पे CBT 2, stage 2 का रहेगा, उसमें देखी math के 35 questions 35 marks के है, next general intelligence and reasoning के 35 questions 35 marks के, general awareness से रेटिर 50 questions 50 marks के, उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे total हो जाते है, 120 questions 120 marks के, इसके लिए आपके पास 1 गंटा 30 minute का timing आपके रहने बाला है, attempt करने के लिए, तो आपको ध्यान से यहाँ पे attempt करना है, next यहाँ पे अगर हम पात करें, CBAT exam का जो pattern है, वो आपका क्यार है, तो यहाँ पे विकैंस वाइजी वेली करता है, जैसे जो आपके assistant station master की है, यह traffic assistant की है, इसके लिए तो आपका computer based aptitude test है, next यहाँ पे clerk कम typist की बात करें, यहाँ पे senior clerk कम typist यहाँ पी timekeeper की बात करें, इसके लिए आपका skill test होगा, skill test महलोब typing आपकी देखी जाएगे, तो typing skill test आपका होगा, उसके basis पे आपकी यहाँ selection है, जो आए निक है, next यहाँ पे eligibility की बात करें, 12th graduate apply यहाँ करसतनी है, आप definitely इसके लिए eligible apply करसतनी है, job location आप आप देख पा रही है, 21,700 से 18,100 तक आपकी हाँ salary है, यहाँ पे application fee देखी, अगर आप undeserved candidate है, जैसे general या OBC तो आपकी 500 है, female candidate के लिए 250 application fee है, इसके साथ SC, SC या other reserve के लिए, even female किसी भी category से 250 application fee है, next अगर बात करें, यहाँ आपकी सारी vacancies के लिए age limit की, तो minimum 18, maximum 33 आप इसके लिए आपको relaxation मिल रहा है, last में देखिए अपको required link में पहला notification PDF का link मिल जाएगा, ठीक है, जो previous है, आपको रीड कर लेना है, second आपको apply का link मिल जाता है, और यहाँ जो दो link है last वाले, यहाँ पर latest इसके इलावा जो भी एक answers आईए, आप उनको यहाँ पर check करके apply कर सक के लिए, तो यहाँ पर देखिए, हमें अभी short update है, कुछ दिन में इसका complete notification आ सकता है, उसके basis पर आप यहाँ पर apply कर पाएंगे, ठीक है, अगर कुछ changes हुआ तब मैं आपके लिए complete video भी जरूर लेकर आऊँगी, हर कुई आपने सिहाँ eligible है, और इन वीकैंस के लिए apply कर सक सकनी है, और इसके लिए prepare हो सकनी है, देखिए अगर आपको कुछ भी help चाहिए, किसी भी notification के regarding चाहिए को railway का हो, SAC, bank का, आपने technical